हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं सरस्वती सिंह और आपका स्वागत है आपके यूट्यूब चैनल maths masti पर। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की क्लास स्टार्ट करते हैं, जो कि हमारा ब्लड रिलेशन का पार्ट थ्री है, जो कि कोडेड बेस्ड के आज सारे क्वेश्चन होंगे, ठीक है। और ये ब्लड रिलेशन का लास्ट टाइप है, ठीक, जो कि इससे पहले हमने क्या सीखा है, फैमिली ट्री बनाना और इंडिकेटिंग फॉर्म, दो टाइप के क्वेश्चन हम खत्म कर चुके हैं, जो कि ऑलरेडी प्लेलिस्ट में पड़ा है, आप वहां से जाके देख सकते हैं। जो कि आज की क्लास क्या है हमारे कोडेड बेस्ड, जो कि उन दो टाइपों से थोड़ा सा ये हाई लेवल का होता है। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें। तो चलिए फ्रेंड्स हम अपने क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स हम पहला क्वेश्चन देखते हैं। तो पहला क्वेश्चन ये है कि a माइनस बी का अर्थ है ए बी का पिता है, ठीक है। दूसरा है a माइनस बी का अर्थ है ए बी की पुत्री है, और तीसरा है a भागा बी यानी ए बी का पुत्र है, ठीक। और a गुणे बी का अर्थ है ए बी की पत्नी है। तो फ्रेंड्स ऐसे क्वेश्चन में आपको कुछ ऐसे स्टेटमेंट दिए होंगे, ठीक है। और लास्ट में क्वेश्चन पूछा गया है कि अभिव्यक्ति P plus S minus T में P का T से क्या संबंध है, और आपके ये ऑप्शन दिए हैं कि क्या संबंध है। ऐसे क्वेश्चन ही आपके कोडेड बेस्ड होते हैं। तो जो ये हमारा टाइप वन है, यानी कोडेड बेस का टाइप वन है, इसके अंदर भी टाइप है, ठीक है। तो ये टाइप वन के क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि अभिव्यक्ति P plus S minus T में P का T से क्या संबंध है। तो चलिए फ्रेंड्स, जैसे हम फैमिली ट्री बनाते थे वैसे ही इसको भी हम बनाते हैं। तो देखिए P plus S यानी कि अब ढूंढेंगे कि ये A plus B है, ठीक है। A plus B का अर्थ जो है A B का पिता है, ठीक है फ्रेंड्स। ये वाला नहीं, ये वाला जो है A plus B है, जो कि A plus B का अर्थ है ए बी का पुत्री है, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चन होंगे। तो कहा जा रहा है कि P plus S, तो P plus S को देखेंगे कि A plus B का अर्थ क्या है, तो A B की पुत्री है, यानी P जो होगी S की पुत्री है। A plus B का अर्थ क्या है कि A B की पुत्री है, ये रिलेशन बताया गया है। तो वैसे ही P plus S का भी रिलेशन होगा कि P जो है S की पुत्री है, तो P क्या होगी, S की पुत्री, और ये हो गई माइनस, ठीक है। फिर कहा जा रहा है S माइनस टी, तो A माइनस बी का अर्थ है A B का पिता है, यानी S जो है T का पिता है, S जो है T का पिता है, यानी कि यहाँ T होगा और ये दोनों, और ये हो जाएंगे पिता, यानी कि ये हो जाएंगे मेल। S क्या है, T का पिता है। वही पूछा जा रहा है कि P का T से क्या संबंध है, P का T से क्या संबंध है। तो फ्रेंड्स P का हमें जेंडर पता है कि वो क्या है, फीमेल है, और T का हमें जेंडर नहीं पता, बट T का नहीं पूछा जा रहा है, P का पूछा जा रहा है। तो P का T से क्या संबंध है, तो ये हो जाएगा बहन का, ठीक है। तो P का रिलेशन जो हो जाएगा बहन का हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर वन करेक्ट है। चलिए फ्रेंड्स टाइप वन में एक और क्वेश्चन देखते हैं हम लोग।
तो चलिए फ्रेंड्स, हमारा दूसरा क्वेश्चन क्या है? तो दूसरा क्वेश्चन ये है कि अभिव्यक्ति P into Q minus T में T का P से क्या रिलेशन है, ये पूछा जा रहा है, ठीक है। तो चलिए P into Q, तो यहाँ A into B का क्या रिलेशन दिया गया है कि A B की पत्नी है, यानी P जो है Q की पत्नी है, P किसकी पत्नी है, Q की, ठीक है। तो P क्या हो गई, माइनस, और जब P पत्नी है तो Q ऑलरेडी ये पति ही होगा, यानी कि कहा जा रहा है P Q की पत्नी है, यानी A और B का रिलेशन है, A B की पत्नी है, वैसे ही P जो हो जाएगी Q की पत्नी हो जाएगी, ठीक है। आगे दिया गया है Q minus T, Q minus T तो यानी A minus B में रिलेशन क्या दिया गया है, A B का पिता है, वैसे ही Q T का पिता है, Q किसका पिता है, T का पिता है, ठीक है। और रिलेशन क्या पूछा जा रहा है कि T का P से क्या संबंध है, यानी T, तो क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, पूछा जा रहा है कि P का, जैसे पूछा क्या जा रहा है T का P से क्या रिलेशन है, तो क्या आप T का P से रिलेशन बताएंगे, क्योंकि ये तो पुत्र भी हो सकता है और पुत्री भी हो सकती है। तो फ्रेंड्स क्या हो जाएगा कि सी एन डी हो जाएगा, जिसे हम निर्धारित नहीं कर सकते, तो आपका फोर्थ ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि हमें टी का जेंडर यानी कि लिंग के बारे में पता नहीं है, तो ऑप्शन नंबर आपका फोर्थ करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स अब मैं उम्मीद करूं कि आप ऐसे क्वेश्चन जब आएंगे तो आप कर लेंगे, ठीक है। तो चलिए हम नेक्स्ट टाइप का क्वेश्चन अब देखते हैं। चलिए फ्रेंड्स हम टाइप टू के क्वेश्चन देखते हैं कि टाइप टू के क्वेश्चन कैसे आते हैं, ठीक है। तो इसमें क्या रिलेशन दिया गया है कि ए प्लस बी का अर्थ है ए बी की माँ है, ए डिवाइड बाई का बी का अर्थ है कि ए बी का भाई है, ए इंटू बी का अर्थ है ए बी का पुत्र है, और ए माइनस बी का अर्थ है ए बी की बहन है। तो फ्रेंड्स ये आपके तो रिलेशन बता दिए गए हैं। अब क्वेश्चन ये है कि निम्नलिखित में से किसका अर्थ है सी डी की बहन है। आपको ये देखना है कि सी डी की बहन है और ऑप्शन दिए गए हैं पांच। तो फ्रेंड्स इसको निकालने का एक तरीका क्या है कि आप पांचों का क्या करें कि फैमिली ट्री बनाएं, उसके बाद रिलेशन बताएं। तो ये जो है इम्पॉसिबल है। हम यदि अपने एग्जाम में बैठे हैं तो हम एक क्वेश्चन को लेके पाँच मिनट नहीं देंगे, एक क्वेश्चन के चक्कर में हम अपना पाँच मिनट नहीं गंवाने वाले हैं। तो इसका ट्रिक ये होगा कि पांचों का फैमिली ट्री निकालने से तो अच्छा ये है कि हम ट्रिक देख लें। तो फ्रेंड्स ट्रिक क्या देखना है कि अगर आपको कहा गया है कि सी डी की बहन है, तो सी डी की बहन है तो सी क्या है, मेल है। सी क्या हो गई, मेल, सॉरी फीमेल हो गई। सी यदि डी की बहन है तो सी क्या हो गई, फीमेल हो गई, यानी कि महिला, महिला हो गई। तो आपको बस इतना चेक करना है कि जो ये रिलेशन दिया गया है, जो रिलेशन दिया गया है इसमें किसमें फीमेल की बात की गई है, ठीक है। तो सी के आगे वही साइन हम चेक करेंगे। तो देखिए आगे क्या है कि ए प्लस बी का अर्थ है ए बी की माँ है, यानी यहाँ फीमेल की बात की गई है, यानी कि सी के आगे प्लस होगा या ए डिवाइड बाई का अर्थ, बी का अर्थ है कि ए बी का भाई है। यहाँ मेल की बात हो रही है तो यहाँ हमें मेल के बारे में नहीं पता है तो हम मेल का नहीं साइन रखेंगे। यहाँ सिर्फ सी जो है फीमेल है तो फीमेल वाला ही साइन चेक करेंगे, ठीक है। तीसरा क्या है, ए इंटू बी यानी ए बी का पुत्र है, यहाँ भी मेल की बात की गई है तो ये भी साइन हम नहीं रखेंगे, ठीक है। चौथा ये है कि ए माइनस बी का अर्थ है ए बी की बहन है, यानी कि यहाँ भी फीमेल की बात हो रही है। यानी इस ऑप्शन में हम चेक करेंगे कि सी के बाद, सी के बाद या तो प्लस आए या तो माइनस आए, वो हम करेक्ट कर सकते हैं, लेकिन सी के बाद जो दो और साइन बचा है वो आ जाए तो वो सही नहीं है, ठीक है। तो चलिए हम ऑप्शन को चेक कर, चेक करते हैं, ठीक है। तो यहाँ दिया गया है P plus D divide by C, यानी कि सी लास्ट में है, इसके आगे कोई साइन नहीं है तो इसको तुरंत कट कर देंगे, ठीक है। दूसरा वाला है D minus P divide C, ठीक है। सी यहाँ भी लास्ट में है, यहाँ भी कोई साइन नहीं है, यानी कि ये भी ऑप्शन आपका गलत है। तीसरा ऑप्शन ये है कि D माइनस सी, यानी कि सी यहाँ भी लास्ट है, यानी कि सी के आगे ना तो प्लस है ना ही माइनस है, तो ये भी आपका हो गया इनकरेक्ट, ठीक है। चौथा ऑप्शन ये है कि D into P minus C, यानी कि सी के आगे ना ही प्लस मिला हमको और ना ही माइनस मिला, यानी कि हमारा चौथा ऑप्शन, ऑप्शन भी इनकरेक्ट हो गया। चलिए लास्ट ऑप्शन ये बचा है कि सी माइनस, देखिए सी के बाद हमने क्या बताया था, या तो प्लस आए या तो माइनस आए, ठीक है। तो सी के बाद माइनस आ गया, यानी कि ये वाला आपका पांचों ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है। अब आप कहेंगे कि कैसे करेक्ट है, इसको चेक करके बताइए, तो चलिए इसको हम चेक भी कर लेते हैं। तो क्या दिया गया है, सी माइनस पी, ठीक है, और यहाँ क्या रिलेशन बताया गया है कि ए माइनस बी यानी ए बी की बहन है, यानी सी जो है पी की बहन है, सी जो है पी की बहन है, ठीक है। उसके बाद कहा जा रहा है कि पी डिवाइड बाई डी यानी कि ए डिवाइड बाई बी, यानी कि ए जो है बी का भाई है, यानी पी जो है डी का भाई है। पी जो है किसका भाई है, डी का, ठीक है। पी जो है डी का भाई है, तो क्या, क्या पूछा गया, सी डी की बहन है, तो क्या सी जो है डी की बहन नहीं है? यदि आप फैमिली ट्री भी बना रहे हैं तो ऑप्शन नंबर आपका जो लास्ट वाला है बिल्कुल करेक्ट है फ्रेंड्स। तो हमारे पास इतना टाइम नहीं है कि हम इसको फैमिली ट्री बनाएं, तो आप तुरंत ऐसे क्वेश्चन को करेक्ट कर लेंगे, ठीक है। ये रहा आपका टाइप टू। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। चलिए फ्रेंड्स टाइप टू के हम एक और क्वेश्चन देख लेते हैं, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन हमारा ये है, सॉरी ये दूसरा क्वेश्चन है। तो दूसरा क्वेश्चन ये है कि P plus Q का अर्थ है PQ का भाई है, P minus Q का अर्थ है PQ की बहन है, P into Q का अर्थ है पी क्यू की माँ है, P divide by Q का अर्थ है पी क्यू का पिता है। तो हमारा क्वेश्चन क्या है कि बताइए कि आर एस की फुआ है, फुआ कहें चाहे आप बुआ कहें, ठीक है। आर जो है एस की फुआ है, तो निम्नलिखित में से कौन सा ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा, आपको ये पूछा गया है, ठीक है फ्रेंड्स। तो आपको क्या करना है, पहले हम चेक कर लेते हैं कि इसमें मेल की बात की गई है या फीमेल की। तो कहा गया आर जो है एस की फुआ है, यानी आर जो है फीमेल है, तभी तो वो एस की बुआ होगी, ठीक है, ये, ये पूछा गया है। तो चलिए पहले हम देखते हैं कि जो फीमेल रिलेशन है क्या क्या रिलेशन बताते हैं जो कि हमारे आर के आगे हो सकते हैं, ठीक है। तो पहला क्या है, P Q, P plus Q का अर्थ है पी क्यू का भाई है, तो हमें मेल से कोई मतलब नहीं है, हमें फीमेल की बात हो रही है, ठीक है। और है पी माइनस क्यू यानी पी क्यू की बहन है, यानी कि ये फीमेल डिनोट हो रहा है, यानी आर के आगे माइनस आए। और पी इंटू क्यू का अर्थ है पी क्यू की माँ है, यानी कि आर के आगे माइनस आए तो भी फीमेल बताएगा और इंटू आए तो भी फीमेल बताएगा, ठीक है। लास्ट है कि P mine P divide by Q का अर्थ है पी क्यू का पिता है, यानी कि ये मेल की बात हो रही है तो इस पे हमें नहीं जाना, ठीक है। अब हम ऑप्शन में चेक करते हैं कि आर के आगे माइनस और इंटू है तो शायद वो रिलेशन हो सकता है, ठीक है। तो चलिए पहला ऑप्शन क्या है, R minus M divide by S, ठीक है। डिवाइड बाई क्या हो गया, एस हो गया, यानी कि आर के बाद माइनस आ गया है तो शायद यानी कि मे बी हो सकता है, अभी क्लियर नहीं है, शायद हो सकता है आर के आगे बहुत सारे ऑप्शन इंटू भी आ जाए, तो मे बी यानी कि शायद हो सकता है, ठीक है। दूसरा है कि आर प्लस यानी आर के बाद प्लस आ गया, यहाँ तो सिर्फ माइनस और इंटू की बात की गई है, यानी कि ये ऑप्शन गलत हो गया, ठीक है। तीसरा है आर डिवाइड बाई यानी आर डिवाइड बाई आ गया, यानी कि भागा आ गया और आर के बाद माइनस या गुणा आना चाहिए था, ठीक है, ये भी हमारा ऑप्शन गलत हो गया। चौथा ऑप्शन है कि R plus M minus K divide by S, ठीक है, तो आर के बाद क्या आना चाहिए था, माइनस और इंटू, यानी कि ये ऑप्शन भी इनकरेक्ट है। और पांचवा है नन ऑफ दिस, तो देख लेते हैं, पहले हम पहला वाला चेक करते हैं, चेक कर लेते हैं। चेक क्या करने की जरूरत है, ये बिल्कुल सही हो ही होगा। तो चलिए यदि आपको चेक करना है तो हम चेक भी कर लेते हैं, ठीक है। तो पहले ऑप्शन में क्या दिया गया है कि आर माइनस एम यानी पी माइनस क्यू, तो पी माइनस क्यू का अर्थ है पी क्यू की बहन है, यानी आर जो है एम की बहन है, आर जो है वो एम की बहन है और ये हो गई फीमेल, ठीक है। आगे कहा जा रहा है एम डिवाइड बाई एस और पी डिवाइड बाई क्यू का अर्थ है कि पी क्यू का पिता है, यानी एम जो है एस का पिता है, एम जो है एस का पिता है, यानी एस का पिता कौन हो गया, एम, ठीक है।
तो बताइए आर जो है एस की फुआ है तो एस की बुआ लगे कि नहीं, एस की बुआ लगे कि नहीं, क्योंकि जब एस का क्या P divide by P divide यानी पी क्यू, पी जो है क्यू का पिता है, यानी एम जो है एस का पिता है, एस का पिता क्या हो गया, एम हो गया, ठीक है, ये मेल हो गया, ठीक है। तो जब एस का पिता ये है और उसकी बहन आर है तो क्या हो जाएगा, बुआ हो जाएगी, ठीक है, बुआ कहिए चाहे फुआ कहिए, ऑप्शन नंबर आपका वन करेक्ट है, ठीक है फ्रेंड्स। तो टाइप वन टाइप टू खत्म हो गया। चलिए चलिए फ्रेंड्स हम टाइप थ्री देखते हैं कि टाइप थ्री में क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं, ठीक है। तो टाइप थ्री है कि P माइनस क्यू का अर्थ है PQ की बहन है, P इंटू क्यू का अर्थ है PQ का भाई है, P माइनस क्यू का अर्थ है PQ की माता है और P प्लस क्यू का अर्थ है PQ का पिता है। तो क्वेश्चन क्या पूछा गया है, ये तो रिलेशन है जो कि सब में पूछा जा रहा है, ठीक है। तो ये है कि निम्नलिखित में से किसका अर्थ है एच टी का पैटर्नल ग्रैंडफादर है। ये पूछा जा रहा है कि एच जो है टी का पैटर्नल ग्रैंडफादर है, यानी कि जो एच जो है टी का पैटर्नल ग्रैंडफादर है, यानी कि ये क्या हो गया, मेल हो गया, ठीक है फ्रेंड्स। तो जब मेल हो गया तो एच के बाद जो साइन आएगा वो मेल का आएगा, ठीक है, ना कि फीमेल का। अभी तक जो भी आ रहे थे फीमेल के आ रहे थे, लेकिन अब आ गया कि मेल का साइन होना चाहिए, ठीक है। तो चलिए चेक कर लेते हैं। तो P डिवाइड बाई क्यू का अर्थ है पी क्यू की बहन है, यानी फीमेल की बात हो रही है, तो ये नहीं होगा, ठीक है। P इंटू क्यू का अर्थ है पी क्यू का भाई है, यानी एच के बाद इंटू हो सकता है। P माइनस क्यू का अर्थ है पी क्यू की माता है, यानी फीमेल की बात हो रही है, तो ये नहीं होगा। P प्लस क्यू का अर्थ है पी क्यू का पिता है, यानी कि एच के बाद या तो इंटू आए या तो प्लस आए, जो कि ये मेल को रिप्रेजेंट करता है, ये इंटू और प्लस का साइन, ठीक है। चलिए ऑप्शन से हम चेक कर लेते हैं। तो दिया गया है एच प्लस, तो देखिए एच यानी इंटू आए या प्लस आए, तो ये हो सकता है, हो सकता है, ठीक है। चलिए दूसरा है कि T into K plus H, यानी कि एच लास्ट में है, कोई साइन नहीं है, यानी कि ये ऑप्शन गलत है, ठीक है। दूसरा हो गया, तीसरा है कि एच प्लस, यानी एच के बाद तो प्लस आ गया, यानी कि ये भी हो सकता है, यानी इस टाइप थ्री का ये मतलब है कि जब ऑप्शन में जब मेल वाला दो सही लगने लगे तब हम क्या करेंगे, ठीक है। टाइप थ्री ये है, ठीक है। अब देखिए चौथा ये है कि एच माइनस जेड, यानी एच के बाद माइनस नहीं आना चाहिए, यानी कि ये भी गलत है। तो चलिए फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर वन और ऑप्शन नंबर थ्री को हम चेक कर लेते हैं कि अब हम दो जब ऑप्शन करेक्ट यानी सही लगने लगे तब हम क्या करेंगे, ठीक है फ्रेंड्स। तब क्या करेंगे कि हम पहले चेक करेंगे कि कितना जनरेशन गैप की बात हो रही है, ठीक है। तो यहाँ क्या दिया गया है, एच जो है टी का पैटर्नल ग्रैंडफादर है, एच जो है टी का ना, तो यहाँ टी हो गया, फिर यहाँ टी के पिताजी होंगे, पिताजी के पिताजी जो होंगे यानी टी के जो दादा होंगे यहाँ होंगे, और वो दादा कौन है, एच है, ठीक है, जो कि ये मेल है। तो यही पूछा जा रहा है ना कि एच टी का पैटर्नल ग्रैंडफादर है, तो टी का पैटर्नल ग्रैंडफादर कौन है, एच है, ये बताया जा रहा है। यानी कि जनरेशन गैप कितनी हुई, एक और दो, आपकी जनरेशन गैप जो हो गई दो हो गई। तो अब वही चेक करना है हमको कि इसमें जनरेशन गैप हो रहा है कि नहीं हो रहा है, ठीक है। तो चलिए ऑप्शन ये कहा जा रहा है H plus J, H plus J यानी पी प्लस क्यू का मतलब क्या है, पी क्यू का पिता है, पी क्यू का पिता है। फिर कहा जा रहा है जेड प्लस टी, तो फिर हो जाएगा कि जेड टी का पिता है। यहाँ भी, भी दो जनरेशन गैप हो रही है, देखिए जैसे कि एच जे का पिता है और जे का पिता कौन है, टी है। और तीसरा वाला में क्या है, एच प्लस जे यानी एच जो है जे का पिता है और जे इंटू टी यानी पी क्यू का भाई है। यानी क्या यहाँ पे जनरेशन गैप नहीं हो रही है, सिर्फ एक जनरेशन की बात कही जा रही है, इसलिए ये वाला आपका गलत हो जाएगा। और यहाँ जब दो जनरेशन गैप की बात हो रही है और आपको ये पता चल रहा है इसी से कि पी क्यू का पिता है यानी एच जो है जे का पिता है, फिर जे प्लस टी जे जो है टी का पिता है, यानी कि दो जनरेशन की बात हो रही है और यहाँ सिर्फ एक ही जनरेशन की बात हो रही है, तो आपका ऑप्शन नंबर वन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चेक करना चाहते हैं आप लोग, चलिए फ्रेंड्स चेक कर लेते हैं। तो क्या दिया गया, एच जो है जे का पिता है, यानी जे का पिता कौन हो गया, एच, ठीक है, और ये हो गया मेल। जे प्लस टी यानी जे का पिता कौन हो गया, यानी पी क्यू का पिता है, यानी जे जो है टी का पिता है, और यहाँ हो गया टी। अब बताइए पूछा क्या गया था, एच टी का पैटर्नल ग्रैंडफादर है, तो क्या टी का पैटर्नल ग्रैंडफादर एच नहीं है, तो बिल्कुल है फ्रेंड्स। तो जब आपके दो ऑप्शन में करेक्ट लगने लगे तो आपको यही करना है। यदि आपका प्रैक्टिस हो जाएगा तो आप ओवरऑल ही चेक कर लोगे कि इसमें दो जनरेशन गैप हो रही थी तो ये करेक्ट होगा, और इसमें सिर्फ एक ही जनरेशन की गैप हो रही थी तो ये इनकरेक्ट हो गया, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। चलिए फ्रेंड्स टाइप फोर के हम क्वेश्चन देखते हैं कि टाइप फोर में कैसे क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन हमारा ये है कि पी क्यू का अर्थ है, यानी कि वही रिलेशन है कि पी क्यू का अर्थ है पी क्यू का भाई है, पी क्यू का अर्थ पी प्लस क्यू का अर्थ है पी क्यू का पिता है, और पी माइनस क्यू का अर्थ है पी क्यू की बहन है। तो क्वेश्चन ये है कि एम का चाचा ए है, तो निम्नलिखित में से कौन सा ऑप्शन आपका करेक्ट होगा, ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है, ठीक है फ्रेंड्स। तो ऐसे क्वेश्चन करने के लिए हम क्या करेंगे कि एम जो है ए का चाचा है, यानी एम का चाचा कौन है, ए हो गया, ठीक है, और ये हो गया क्या हमारा प्लस हो गया, ठीक है। तो अब देखेंगे हम कि ए के बाद, ए के बाद कौन सा साइन रिप्रेजेंट होता है। तो क्या हुआ कि P इंटू क्यू का अर्थ है भाई का, यानी कि यहाँ इंटू भी हो सकता है, और P plus Q का अर्थ है P Q का पिता है, यानी प्लस भी हो सकता है। और ये वाली तो बहन की बात हो रही है, यानी फीमेल की बात, तो इसको हम छोड़ देंगे, ठीक है। तो आगे चेक करें तो A plus यानी ये भी सही हो सकता है, ए गुणा का चिन्ह है ये भी सही हो सकता है, और ए प्लस ये भी सही हो सकता है, और ए के बाद डिवाइड का है, ये गलत हो गया। फ्रेंड्स, जब आपको अभी तक तो दो की बात हो रही थी, अब आपको ये लगने लगे कि तीन करेक्ट हो गए, तब हम क्या करेंगे, तब हमको क्या करना है कि फिर हम क्या करेंगे कि हम इसका फैमिली ट्री ही बना लेंगे, जो क्वेश्चन कहा जा रहा है कि। चलिए फ्रेंड्स, पहले हम रिलेशन, रिलेशन निकाल लेते हैं कि एम का चाचा ए है, ठीक है, तो एम का चाचा ए है, ठीक है फ्रेंड्स, यानी कि ये ए जो है वो एम का चाचा है और इनका कोई भाई होगा, ठीक है, और उन्हीं के बेटे कौन होंगे, एम। यही बोला जा रहा है ना कि एम का चाचा ए है, बेटा चाहे बेटी कोई भी होगा तो इनके पिताजी के भाई जो होंगे वही चाचा लगेंगे, ठीक है। ये देखिए कैसे रिप्रेजेंट हो रहा है, तो देखिए यहाँ ए प्लस ए, यहाँ चलिए ऑप्शन में देखते हैं क्या कॉमन है, ए प्लस डी, ए गुणे डी, ए गुणे A plus D, A D, यानी जो चाचा भाई जो भी है वो डी है, यानी भाई की जगह पे कौन होगा, ये डी होगा, क्योंकि ये सब में डी जो है आपका कॉमन है, ठीक है। अब बोला जा रहा है कि ए जो है भाई है डी का, ए जो भाई है डी का, तो चलिए इसमें साइन देखते हैं कि भाई का साइन क्या है, तो ये क्या होगा, पी इंटू क्यू जो है पी क्यू का भाई है, यानी कि यहाँ इंटू का साइन है, और ये क्या है, एम का, एम जो है बेटा है डी का, यानी डी, एम का पिता कौन हो गया, डी हो गया, यानी कि यहाँ करा जा रहा है कि पी प्लस क्यू का अर्थ है पी क्यू का पिता है, यानी कि एम का पिता यदि डी है तो यहाँ क्या हो जा रहा है, प्लस साइन हो रहा है, ठीक है फ्रेंड्स। यानी कि आपका यदि जो ये ऑप्शन में बनेगा यानी हो जाएगा ए और इसके बाद ये इंटू डी प्लस एम, ठीक है, यानी कि जिस क्वेश्चन में आपका ऐसा साइन वाला रिलेशन बन रहा होगा वही आपका करेक्ट है। तो देखिए A into D, A into D, तो ऑप्शन देखिए सेकेंड वाला A into D plus M, यानी प्लस एम, यानी कि ऑप्शन नंबर आपका सेकेंड सही है। अगर ऐसे हम नहीं निकालेंगे तो हमको तीनों का एक ही बार फैमिली ट्री निकालना होगा, फिर रिलेशन पता करना होगा कि क्या रिलेशन बन रहा है। तो इससे अच्छा है फ्रेंड्स कि ऐसे बना के जो हमारा रिलेशन दिया गया है वो साइन हम इसके सामने लिख लेते हैं, फिर उसको साइन के थ्रू जैसे ये लिखा गया ऑप्शन में ऐसे हम लिख लें और उसके बाद हम मिला लें कि ऑप्शन में कौन सा ऑप्शन सही है, वो हमारा करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन इस पर देख लेते हैं क्योंकि थोड़ा ये टफ है, ठीक है। चलिए फ्रेंड्स टाइप फोर का एक और क्वेश्चन हम देखते हैं। तो क्वेश्चन हमारा ये है कि P डिवाइड बाई Q का अर्थ है पी क्यू की बहन है, P इंटू क्यू का अर्थ है पी क्यू का भाई है, P माइनस क्यू का अर्थ है पी क्यू की माता है और P प्लस क्यू का अर्थ है पी क्यू का भाई है। तो इसमें क्वेश्चन ये पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से किसका अर्थ है एम टी का मैटरनल अंकल है। एम जो है टी का मैटरनल अंकल है, यानी एम क्या होगा, प्लस होगा, यानी कि ये मेल होगा और मैटरनल अंकल यानी कि क्या होगा, ये मामा होगा, ठीक है।
मामा होगा फ्रेंड्स, ठीक है। तो चलिए देखते हैं कि क्या साइन रिप्रेजेंट करता है मेल का। तो एम के आगे क्या होना चाहिए, एम डिवाइड बाई क्यू का अर्थ है पी क्यू की बहन है यानी कि फीमेल है। पी इंटू क्यू का अर्थ है पी क्यू का भाई है, यानी एम के आगे इंटू होना चाहिए, या पी माइनस क्यू का अर्थ है पी क्यू की माता है यानी कि ये भी फीमेल है, ठीक है। पी प्लस क्यू का अर्थ है पी क्यू का पिता है यानी कि प्लस है, यानी कि एम के आगे या तो इंटू होना चाहिए या तो प्लस होना चाहिए, ठीक है। चलिए चेक करते हैं। तो m डिवाइड है, ना ही इंटू है और ना ही प्लस है, यानी ये हो गया गलत। ये हो गया m into K, m into K यानी कि m के बाद क्या आ गया, मल्टीप्लाई, यानी ये सही हो सकता है, जरूरी नहीं कि यही हो, हो सकता है, ठीक है। और थर्ड है m इंटू के, यानी कि m के बाद फिर इंटू आ गया यानी मल्टीप्लाई आ गया, यानी ये भी सही हो सकता है, ठीक है। चौथा है m डिवाइड बाई, यानी कि ये गलत है, ठीक है। आपका दो को दो में डाउट है, या तो दूसरा सही हो सकता है या पहला सही हो सकता है। तो चलिए हम लोग यहीं से चेक कर लेते हैं कि एम टी का मैटरनल अंकल है, ठीक है फ्रेंड्स। तो यानी कि यहाँ फैमिली ट्री बनाते हैं, यहाँ टी होगा और टी की यहाँ कोई माता जी होंगी, ठीक है, यहाँ माता जी होंगी और माता जी का भाई जो होगा वो एम होगा और वही होगा टी का मामा, ठीक है। टी की माता जी होंगी और माता जी का भाई जो होगा वो टी का क्या होगा, मामा होगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो चलिए देखते हैं एम माइनस के है, यानी के देखिए सब में कॉमन है, यानी एम जो है वो कौन होंगी, के होंगी, जो इनकी सॉरी माता जी होंगी वो के होंगी। देखिए सब में M divide by K, M into K, M के, सब में एक के जो है वो टी के बाद अलग दिख रहा है, यानी इनकी माता जी जो हो जाएंगी वो के हो जाएंगी, ठीक। चलिए फ्रेंड्स रिलेशन देख लेते हैं। तो रिलेशन क्या बन रहा है, एम जो है के का भाई है, तो चलिए देख लेते हैं P इंटू क्यू यानी पी क्यू का भाई है, वैसे ही एम जो है के का भाई, यानी यहाँ जो होना चाहिए आपका मल्टीप्लाई, फिर यहाँ क्या है टी की माता के है, यानी कि टी की माता के, यानी कि पी माइनस क्यू, ठीक है, पी माइनस क्यू यानी पी क्यू की माता है, तो टी जो है माता है, ठीक है, तो यहाँ होना चाहिए था माता, यानी आपका रिलेशन क्या बनेगा, M into K minus T, ठीक है फ्रेंड्स। आपका जो रिलेशन बनना चाहिए था वो ऐसा बनना चाहिए। चलिए हम चेक कर लेते हैं। तो ऑप्शन एम डिवाइड, ये तो गलत ही था पहले ही, तो m into K plus T, यानी ये आपका ऑप्शन गलत हो गया। और तीसरा देखते हैं m into K minus T, यानी कि तीसरा वाला आपका करेक्ट हो गया। तो फ्रेंड्स कोडेड बेट के बेस के जो क्वेश्चन होते हैं ऐसे ही हम सॉल्व करते हैं। तो फ्रेंड्स बहुत सारे कमेंट्स आए थे कि ब्लड रिलेशन के कोडेड बेस को पहले ख़त्म किया जाए, ठीक है फ्रेंड्स, और जो हमारी थ्योरी क्लास है उसको कंटिन्यू किया जाए। तो चलिए यदि आपको क्लास अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you friends.